Hi everyone, welcome back to another video. ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है उन लोगों के लिए जो इंटर्नशिप पाना चाहते हैं या फिर अभी Internships के लिए अप्लाई कर रहे हैं। मैं इस वीडियो में आप लोग को बताने जा रहा हूं कि कैसे आप Internshala पे आपको अप्लाई करना चाहिए इंटर्नशिप के लिए, ताकि आपको जो Internships है 100% ऑफर हो सके। और मोस्ट इंपॉर्टेंट मैं एक क्वेश्चन का आंसर देने जा रहा हूं। जब भी आप Internshala पे अप्लाई करने जाते हो तो जो पहला क्वेश्चन होता है वो होता है why should you be hired for this role. ये क्वेश्चन काफ़ी सिंपल सा है, बट बहुत सारे लोग इसका आंसर करने में बहुत सारी उनको प्रॉब्लम्स आती हैं, वो समझ नहीं पाते हैं कि इसका आंसर कैसे करें। और सबसे बड़ी बात यह है कि इस क्वेश्चन का आंसर पाना आपको बहुत मुश्किल है, ऐसे कोई भी इसके बारे में डिस्कस नहीं करता। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं इस पे वीडियो बना दूं और आप लोग को अच्छे से समझा दूं कि Internshala पे आपको कैसे अप्लाई करना चाहिए, कैसे आंसर करने चाहिए ताकि आपका सिलेक्शन 100% हो जाए। तो गाइज मेरा नाम है कैश, आप देख रहे हो the engineer guy YouTube channel. अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छी वीडियोस बनाता हूं। आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हो। अगर चैनल पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो गाइज आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो आज हम बात करने जा रहे हैं Internshala प्लेटफॉर्म के बारे में, वहां पे आप Internships के लिए कैसे अप्लाई कर सकते हो। मैंने जो इस वेबसाइट का लिंक है डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। अगर आप वेबसाइट ओपन करते हो तो आपके सामने ऐसा कुछ ओपन होता है। आप यहाँ पे Internships में जाके आप अपने प्रोफाइल से रिगार्डिंग या फिर लोकेशन से रिगार्डिंग या फिर कैटेगरी से रिगार्डिंग आप इंटर्नशिप सेलेक्ट कर सकते हो। तो मैं अभी यहाँ से यहाँ से आप फिल्टर कर लिया है। फिल्टर करने के बाद मैं यहाँ से कोई एक सेलेक्ट करूंगा इंटर्नशिप और उसमें अप्लाई करके आपको दिखाऊंगा कि कैसे आपको अप्लाई करना है। मैं जो भी चीज़ें बता रहा हूँ आप उसे ध्यान से सुनना, क्योंकि ये सारी चीज़ें आपको कहीं और नहीं मिलने वाली हैं। मेरा ये पर्सनल एक्सपीरियंस है, इसलिए मैं आप लोग से डिस्कस कर रहा हूँ। तो गाइज let's suppose मुझे एक इंटर्नशिप में अप्लाई करना है जो डेटा एनालिटिक्स का है। यहाँ पे देख सकते हो ये इमीडिएटली मैं स्टार्ट कर सकता हूँ। सिक्स मंथ का इंटर्नशिप है, 2 से 5 हज़ार मुझे स्टाइपेंड, मतलब मुझे पैसे भी मिलने वाले हैं। तो ये पार्ट टाइम अलाउड भी है इसमें, तो ये इंटर्नशिप अच्छी हो सकती है मेरे लिए। आप इसमें से फिल्टर करके देख लेना आपको कौन सी इंटर्नशिप अच्छी है, कौन सी आपके लिए फायदेमंद हो सकती है, उसके हिसाब से अपने डोमेन के हिसाब से आप इंटर्नशिप सेलेक्ट कर लेना। Let's suppose मैं डेटा एनालिटिक्स का सेलेक्ट कर रहा हूं और मैं इस पर क्लिक कर दे रहा हूं। मैं जैसे भी जैसे इस पर क्लिक करूंगा जो इंटर्नशिप है उसका पेज ओपन हो जाएगा और इसके बारे में जो भी डिटेल्स हो जाएंगे मेरे सामने शो होने लगेंगे। और आप यहाँ पे पढ़ सकते हो इस इंटर्नशिप के बारे में, जैसे यहाँ पे 6 मंथ की इंटर्नशिप है, यहाँ पे अप्लाई करना है फोर्टीन्थ ऑफ जुलाई तक। उसके बाद में कंपनी के बारे में कुछ दिया है, फिर यहाँ पे इंटर्नशिप के बारे में कुछ दिया है, जिसके बारे में आप पढ़ के समझ सकते हो कि ये इंटर्नशिप आपके लिए सही है या नहीं।
इसमें देख सकते हो स्किल्स रिक्वायर्ड या फिर कौन कौन इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो ये सारा आप एक बार जरूर पढ़ लेना इंटर्नशिप में अप्लाई करने से पहले। और पर्क्स में आपको क्या मिलने वाला है, एक सर्टिफिकेट मिलने वाला है, पांच ओपनिंग है। तो ये सारी चीजें पढ़ने के बाद आपको सिंपली क्या करना है, अप्लाई नाउ पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप अप्लाई नाउ पे क्लिक कर दोगे, आपने अगर पहले से ही Internshala पे अप्लाई नहीं किया हुआ है तो यहाँ पे एक रिज्यूमे फिल करने के लिए आता है, वो रिज्यूमे आप फिल कर सकते हो। यहाँ पे आपका नाम, ईमेल आईडी, ये फोन नंबर मैंने गलत दिया हुआ है, ये फोन नंबर सही नहीं है, इस पे आप कॉल करने का ट्राई नहीं करना। उसके बाद अपना एजुकेशन क्वालिफिकेशन, आपका कॉलेज, आपके सीजीपीआई, फिर आपने पहले से कोई इंटर्नशिप कर रखी है तो वो, उसके बाद आप अपने स्किल्स के बारे में बता सकते हो, अपने गिटहब प्रोफाइल, और अगर आप अपना कोई भी पोर्टफोलियो वगैरह देना चाहते हो तो यहाँ पे दे सकते हो। इसके बाद आपको सिंपल क्या करना है, प्रोसीड टू एप्लीकेशन पे क्लिक करना है और उसके बाद एक पेज ओपन होगा जहां पे आपको कुछ क्वेश्चंस के आंसर देने होते हैं। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट यही पेज होता है, यहाँ पे अगर आप अच्छे से आंसर कर देते हो तो आपके सेलेक्ट होने की चांसेस बहुत हद तक बढ़ जाती हैं। तो यहाँ पे जो पहला क्वेश्चन होता है वो होता है why should you be hired for this role. इसका मतलब कंपनी वाले आपसे पूछ रहे हैं आप ये क्यों सोचते हो कि आप इस पोजीशन के लिए सुटेबल या आइडियल कैंडिडेट हो, आप ये जॉब क्यों लेना चाहते हो। तो सिंपल सी बात है, मैं आप लोग को एक एग्जाम्पल से इसको समझाना चाहता हूं। अगर आप बहुत ध्यान से मेरी बात को सुनोगे तो यहाँ पे आंसर आप दो मिनट में लिख दोगे और मैं गारंटी से कहता हूं अगर आप आंसर यहाँ पे अच्छे से लिखते हो तो आपका सिलेक्शन भी हो जाएगा। और एक और बात, ऐसा नहीं है कि आप बस यहाँ पे आंसर अच्छे से लिख देते हो तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा, आपके रिज्यूमे पे भी डिपेंड करता है, आपके ओवरऑल डेवलपमेंट में डिपेंड करता है कि आप हायर होते हो कि नहीं। बट जो मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है आप कैसे इसको आंसर करते हो। तो यहाँ पे ले सपोज मैं अप्लाई कर रहा था, यहाँ पे आप देख सकते हो डेटा एनालिटिक्स के लिए, और यहाँ पे जो रिक्वायर्ड स्किल्स थे वो था statistical modelling, English proficiency and English proficiency written spoken दोनों। Let suppose मैं जिस इंटर्नशिप के लिए अप्लाई कर रहा हूँ उसमें और सारे, जैसे यहाँ पे देख सकते हो डेटा एनालिटिक्स का है तो इसमें पाइथन भी रिक्वायर्ड हो सकता है, डेटा एनालिटिक्स के प्रोग्रामिंग के टूल्स भी। अब क्या करना है आपको, आपको जो आंसर मैं बता रहा हूँ सेम वैसा ही लिखना है, आप थोड़ा सा वर्ड्स अपने वर्ड्स में लिख लेना। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले जो कंपनी है उसके रिक्वायरमेंट्स को देखना है। रिक्वायरमेंट इसकी क्या है, अगर और भी स्किल्स रिक्वायर्ड है उसको आप देख लेंगे। उसके बाद क्या करेंगे, आंसर लिखते समय आप अपने स्किल्स को इनके रिक्वायरमेंट्स से मैच कराएंगे। जैसे लेट्स सपोज इनके स्किल्स में स्टेटिस्टिकल मॉडलिंग या फिर पाइथन या फिर और कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज या फिर मशीन लर्निंग डीप लर्निंग है, तो आप यहाँ पे लिखोगे कि मुझे मशीन लर्निंग डीप लर्निंग बहुत अच्छे से आता है। आप जिस इस अगर स्किल पे कोई प्रोजेक्ट किए हो तो उसे मेंशन करोगे कि मैंने ये प्रोजेक्ट किया था, इस हैकाथन में पार्टिसिपेट किया था, इसलिए मुझे इस स्किल्स पे बहुत अच्छे से मास्टरी है और मैं इस पे बहुत अच्छे से काम कर सकता हूँ। अब जो सेकेंड पॉइंट आता है, अगर आपने सेम फील्ड में जैसे डेटा एनालिटिक्स में आपने पहले से भी काम किया हुआ है, डेटा एनालिटिक्स में आपने पहले से इंटर्नशिप की हुई है, उसे भी आप मेंशन कर दोगे ताकि आपका जो बैकग्राउंड होगा सॉलिड हो जाएगा। जैसे मैंने डेटा एनालिटिक्स में इंटर्नशिप करी है, दो महीने का इंटर्नशिप था, वहां पे मैंने बहुत अच्छे से इंटर्नशिप करी थी। आप उसका सर्टिफिकेट आप अगर देना चाहो तो उसका लिंक भी इसमें दे सकते हो। तो मेरे कहने का मतलब ये था कि कंपनी क्या ढूंढती है ये पहले आपको समझना होगा। वो चाहती है कि हम ऐसे कैंडिडेट को हायर करें जो सेम फील्ड में मास्टर हो, वो कोई भी उसको काम किया दिया जाए वो कर सके। तो आपको दिखाना क्या है कि आपने पहले से उस फील्ड में काम किया हुआ है, उस टॉपिक पे काम किया हुआ है, वो स्किल आपको बहुत अच्छे से आता है। अगर आप ये लिख देते हो तो मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ कह रहा हूं कि ये क्वेश्चन आप अगर अच्छे से लिख देते हो तो आपका सिलेक्शन पक्का हो जाएगा। अब जो सेकेंड पॉइंट है, अब सेकेंड जो क्वेश्चन है वो है are you available for six months. अगर हाँ तो आप बताओ, अगर नहीं तो कब अवेलेबल हो ये बताना है। तो ये सिंपल सा क्वेश्चन है, इसमें आप अगर इमीडिएटली अवेलेबल हो तो लिख दो, या फिर जब भी आप अवेलेबल हो वो सिंपल सा दो तीन लाइन में आप लिख सकते हो। तो यार जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है वो यही होता है। इसका अगर आप अच्छे से आंसर कर देते हो तो I am hundred percent sure आपकी सिलेक्शन हो जाएगी। अब आप मुझे कमेंट करके बताओ मैंने जो बताया वो किस हद तक सही है, या फिर आप क्या सोचते हो इसके बारे में, ताकि हम और अच्छे से डिस्कस कर सके और, और प्रीमियम कंटेंट बाहर आ सके। तो गाइज आज की वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दो और साथ में ही चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन भी प्रेस कर देना ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो guys thank you, bye bye, have a good day, stay home, stay safe and keep learning.